बस एक बात सीखो गंदे विचार ख्तम हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं गंदे विचार ख्तम करने वाली इस कहानी में। एक समय की बात है बौध भिक्षु हर दिन तथागत से कहता मैंने मन को जीत लिया है अब यह मुझे विचलित नहीं कर सकता तो एक दिन गौतम बुध ने कहा ठीक है तुम दक्षिन दिशा में भिक्षा मांगने जाओ यही तुम्हारी आखिरी चुनौती है फिर अगले दिन नहीं भिक्षुने व्याकुल होकर कहा मुझसे बड़ी गलती हुई लेकिन अब मैं दोबारा उस दिशा में भिक्षा मांगने नहीं जाओंगा यह कहानी शुरू होती है जब एक बड़े प्रदेश का राजकुमार अपना राज महल सब कुछ त्याग कर बौध संग में श अमजोर हो और उनका व्यवहार विनम्र हो जाए संध में आने के कुछ समय पश्चात राजकुमार भी भिक्षा तन पर जाने लगा शुरू शुरू में सब ठीक था लेकिन कुछ ही दिनों में घटना घटी जिस कारण राजकुमार विचलित हो गया और उसने भिक्षा तन पर जाने से मना कर दिया भिक्षा तन का नियम था कि भिक्षु केवल दो घरों में भिक्षा मांगते और नहीं मिलती तो आश्रम वापस आकर जल्ग रहन करते एक बार राजकुमार भिक्षु नगर में भिक्षा मांगने निकला और दुस सहयोग से भिक्षा नहीं मिली श भिक्षू बड़ा प्रसन्न था उसने लोटकर गौतम बुद्ध से कहा आज मुझे भिक्षा प्राप्त नहीं हुई लेकिन मेरा मन शांत है ना किसी। विचार ने मुझे परेशान किया गौतम बुद्ध भिक्षू की सारी भावनाए समझ रहे थे। तथागत ने कहा अच्छी बात है अब तुम कल महल की तरफ भिक्षा मांधने जाना भिक्षू ने आग्या का पालन किया और अगले दिन भिक्षा मांधने निकल गया कुछ देर बाद जब भिक्षू महल के आगे से गुजरा तो उसे अपना महल याद आ गया कि कैसे वह एश आराम का जीवन जीता था। इच्छाएं प्रकट हो रही हैं, यह भी मैं केवल देख रहा हूँ, अगर मैं इन शारिरिक इच्छाओं को पूरी करने की लालसा रखूं तो मैं मन की शांत और यह जागरित अवस्था खोदूंगा भिक्षु ने महसूस किया कि जब जब हम स्वयन को दो, कदम आगे ले ज जाते हैं, चेतना का स्तर उपर उठाते हैं, तब तब मन इस प्रकार के खेल खेलता है, जब हम मन को शांत करने लगते हैं, तब मन हमें बेचैन करने की पूरी कोशिश करता है, भिक्षु यह सोचकर बहुत खुश हुआ क्योंकि आज उसने आत्म चिंतन से मन के बारे में गहरी समझ और सुक्ष्म दृष्टी प्राप्थ करली भिक्षु ने आश्रम आकर गौतम बुद्ध को सारी बात बताई और कहा तथागत आज मुझे आपकी क्रिपा से सुक्ष्म दृष्टी प्राप्थ हुई मन हमें बार-बार इच्छाओं में उलजाना चाहता है महल को देखकर मुझे भी पुराने सुखों का स्मरण हो आया लेकिन आज भी विचार मुझे छू नहीं पाए गौतम बुद्ध ने कहा अच्छी बात है कल नगर की दक्षिन दिशा में जाना वहां एक हवेली है वहां मन और विचारों पर उपदेश देकर आना भीक्षू बहुत खुश हुआ आज वो जल्दी जल्दी चल रहा था क्योंकि वो उपदेश देने जा रहा था पर दोस्तों इस बार की यात्रा भीक्षू पर भारी पढ़ने वाली थी कुछ ही देर में भिक्षु हवेली पहुचा और भिक्षा के लिए आवाज लगाई आवाज सुनकर एक सुन्दर। युवती बाहर आई भिक्षु ने सोचा कि इस युवती की सुन्दर्ता को देखकर मेरे मन में कोई विचार नहीं आना चाहिए क्योंकि मेरा यहां आने का प्रयोजन तो इसको उपदेश देना है। युवती ने भिक्षु को प्रणाम किया और कहा आए पहले भोजन ग्रहन कीजिए भिक्षु ने भोजन किया फिर सोचा कि उपदेश देने से पहले थोड़ा आराम कर लेता तो अच्छा होता भिक्षु यह सब सोच ही रहा श्रीमान आपने अभी अभी अने ग्रहें किया है अब थोड़ा आराम कर लीजिए फिर उपदेश शुरू करना यह सुनते ही भिक्षु सतर्क हो गया जो योजना वह मन में बना रहा था। यह महिला वह सब बिन बताय करती जा रही थी भिक्षु ने सोचा यह सब संयोग ह यहां लोग भोजन के बाद आराम करते होंगे फिर भिक्षु आराम करने लेट गया और विचार करने लगा कि महिला कितनी समझगार है और इसकी सुन्दर्ता बेजोड है अगर मैं राजकुमार होता तो ऐसी ही स्त्री के साथ विवाह करता भिक्षु के मन में ऐसे ही कुछ विचार चल रहे थे इतने में युवती फिर से आई और बोली अगर आप राजकुमार होते तो मुझे उपदेश कैसे रते भिक्षु जी आप तो मुझे उपदेश देने आये थे ना युवती का इतना कहते ही भिक्षु को सपष्ठ हो गया कि युवती तो मन पढ़ सकती है भिक्षु घबरा गया और हाथ जोड कर पूछा क्या आप मेरा मन पढ़ सकती है युवती ने कहा क्षमा कीजिये ध्यान करते करते मेरा मन शान्थ हो गया है इसलिए बड़ी आसानी से मुझे दूसरों के विचार अपने आप महसूस हो जाते हैं उनकी भावनाएं समझ हा जाती हैं जब भिक्षु ने सुना तो उसके पैरों तले जमीन सरक गई फिर बिना कुछ बोले भिक्षु ततकाल आश्रम की ओर चल पढ़ा रास्ते में चलत हुए भिक्षु का दिमाग फटा जा रहा था उसकी बेचैनी बढ़ गई थी भिक्षु खुद को कोसने लगा कि मेरे मन में युवती के लिए ऐसे विचार क्यों आ रहे थे उसने मेरे बारे में क्या सोचा होगा अगर यह बात लोगों को पता चलेगी तो लोग और संध के बारे में क्या सोचेंगे आज भिक्षु बहुत लज्जत महसूस कर रहा था और वह थोड़ी ही देर में आश्रम पहुँच गया जब भिक्षु गौतम बुद्ध के सामने पहुँचा तो तथागत ने देखा कि उसके चहरे की रौनत जा चुकी है दोनों कंध जुके हुए थे भिक्षु ने बुद्ध से कहा अब मैं कभी भिक्षा के लिए नहीं जाऊंगा तथागत ने कहा पहले आराम से बैठो फिर मुझे बताओ कि तुम्हारी चाल में इतनी ठकान क्यों है आज तुम्हारे चहरे पर तेज की जगह गलानी की भावना क्यों है भिक्षु ने सारी बात बताई और कहा मैं सब कुछ जानते हुए भी महिला की सुन्दर्ता के बारे में और अन्य चीजों के बारे में सोच रहा था मैं मन से पूरी तरह हार गया अब मैं कभी उस दिशा में नहीं जा पाऊंगा मैंने बौध संग का भारी अपमान किया है गौतम बुद्ध ने कहा सबसे पहली बात परिशानी को बढ़ा चड़ा कर मत सोचो अगर कुछ बुरा हो जाए तो एकदम से यह मत सोचो की सब खत्म हो गया बिना सोचे निशकर्ष पर मत जाओ दूसरी बात ध्यान दो की कहीं तुम नकारात्मक विचारों के साथ अतिश्योक्ती करने वाले शब्दों का प्रयोग तो नहीं कर रहे जैसे मैं हमेशा हारता हूं जीवन में कुछ नहीं बचा मैं मन से पूरी तरहा हार गया मेरे साथ कोई नहीं है क्योंकि ऐसा करने से मन अती भावुक और विचलित हो जाता है और नकारात्मक विचारों के चक्र में फंसा रहता है तथागत के शब्दों से राजकुमार भिक्षु के मन को सांत्वना मिली भिक्षु ने पूछा अगर मैंने अपने मन को जीतिया था तो फिर मन ने मुझे परेशान क्यों किया गौतम बुद्ध ने कहा सबसे पहले यह समझो की विचार पैदा कैसे होते हैं पहले बाहर कुछ हुआ फिर उस घटना के प्रती अंतरमन ने प्रतिक्रिया की इस कारण शरीर में भावना या संसनी पैदा हुई फिर इस सेंसेश भिक्षु ने पूछा हमको परेशान करने की विचारों में इतनी शक्ती आती कहा से हैं गौतम बुध कहते हैं कि हम खुद विचारों को यह शक्ती प्रदान करते हैं जब आप जज्जमेंट और सही गलत के टैड़ लगाकर विचारों को देखते हो तो उनके प्रती रियक्ट करने लगते हो एक विचार के साथ अन्य विचार भी सोचने लगते हो जब तक आप आपको जज करोगे तब तक मन आपको नीचा दिखा कर हावी होता रहेगा भिक्षु ने पूछा फिर मन शांत कैसे होगा। और फिर आप उसके बारे में सोच रहे हो या रियक्ट कर रहे हो और इसी बात में मन को शांत करने का तरीका छपा है। तो यह गायब भी हो जाती हैं तब मन के पीछे जो शांती है वो प्रकट होती है और उस शांती में एहसास होता है। कि मन हमारा कुछ नहीं बिगार सकता हमारा अंतरमन कैसे ठीक होता है। अगर हम किसी भी इनसान या घटना या फिर अपने मन को बिना जज्जमेंट के देखते हैं तो मन के साथ साथ अंतरमन अपने आप स्वस्थ और शांत होने लगता है। अगर तुमने मात्र यह देखा होता कि इस औरत के प्रती विचार केवल मेरे अंतरमन के रियाक्शन के कारण है और यह मैं केवल देख रहा हूं मन में बहुत कुछ चड़ रहा है लेकिन मैं सास के प्रती सचेत हूं। मैं शरीर में होने वाली प्रतिक्रिया को देख रहा हूँ तब भी तुम सचेट होकर ग्रिष्टा भाव में लौट आते मन के पीछे जो शान्ती है। वह हमारी सबसे बड़ी ताकत है हम बड़ी आसानी से विचारों को को शान्त कर सकते हैं और एक दिन यह जान सकते हैं कि किसी भी प्रकार का विचार चिन्ता असल में इस शान्ती को पार नहीं कर सकता हम हमेशा विचारों से अचुते हैं। गौतम बुद्ध कहते हैं, तुम याद रखो विचार तुम से हैं, तुम विचारों से नहीं, तुम हमेशा ही अपने विचारों से शक्तिशाली हो, अपने डरों और चिंताओं से शक्तिशाली हो. अब तुम अगले साथ दिन युवती के घर भिक्षा मांगने जाओगे, और ध्यान रखना अपने विचारों को जजब मत करना, अच्छे बुरे विचार केवल तुम्हारा द्वार खट खटाते हैं, तुम केवल इतना याद रखना कि तुम वह शांती हो जिसमें सब हो रहा है, अगले दिन भिक्षु पूरे मार्ग जागरित होकर चला महिला के घर जाने से पहले थोड़ी घबराहट हुई, लेकिन भिक्षु द्रिष्टा भाव में बना रहा विचारों को शरीर में उठ रही भावनाओं को डरों को गिल्ट को सब को बस देखता रहा जब वापस लोटा तो, वह पूरी तरह शांत था, आज उसने मैंने मन को जीत लिया है, यह अहंकार भी नहीं था, आज उसने सही मायनों में मन को पार कर लिया था, तो दोस्तों आपको यह गौतम बुद्ध की प्रेनादायक कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो ताकी वह भी इस कहानी को पूरा सुनकर अपने जीवन में प्रयोग करें, ऐसी ही कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद